के लो एबरीवन कैसे इंए आप लो दोस्तों इस्तिरे से नीवु के जो छिलuben होती है हम इंस्तेमाल करने भाद इसको प्हेग देते हैं तो देखें से नीवु में काफी 패 रहते हैं मिस्तरे से भीव और करते हैं करेंगे नमस्कार दोस्तों क्रेटी वूमन में आप सभी का स्वागत है चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू कर लेते हैं तो देखे मैंने इस तरह से निवू को जो छिलका लिया हुआ है इस तरह से मैं फैकती निवू तो दोस्तों वही बिनेगर है जो हम इसके मागरा में इस्तेमाल करते हैं वही वाइट बिनेगर है जादे तर सभी घरों में मिली जाता है और इसमें सबसे खास चीज माट डालोंगी मैं घर में इस्तिमाल करते हैं वही निर्मा है तो देखिए आपकी इसमें निर्मा डालने से इसलिए इस का इसी तरवे चीज़ें लाते हैं," टो क्ग्र कि ला निर्मा लेंकि ए दोछी तरह MA अजिए इसको वाल दो आने देखिए," shines भी में में डाली हुई हूई है इसका चाहते डाले हुई हो इसका अच्छी तरह थे आतार में लेएक चाहिये बिंद्र एक र्क बорот मर्क हम खरिदे हैं मार्केट से और साबूंग बरतंद होने की टिक्यां खरिदते हैं तो दोस्तों इस तरह से आपको बाहर से कोई चीजे खरीदने के जरूरत नहीं होगी जो चीजे हम घर में इस्तिमाल करते हैं तो देखिए क्यों न हम चोटा मोटा चीज इस तरह से हम अपने घर में बना के तयार कर लें तो दिखिए मैंने गैस का फिल्म बंद कर दिया था और इसको मैं जो नीबू है इसके अंदर मैं इसको निकाल लेती हूं जी हां दोस्तों इस नीवु को मैं निकाल लेती हूं अलग कर लेती हूं बाकी मैं बताती हूं कि आगे मुझे करना क्या है तो चलिए मैंने नीवू को निकाल लिया है अब मैं इसको मिक्सी के जार में इसको ठंडा करने के बाद मैं इसको ठंडा करने के बाद एक स्मूध पेस्ट बना लेती हूं तो देखे मैंने ठंडा करने के बाद इसको मैं एक पेश्ट बना ली हूँ और यह जो पानी पैन में है जो नीवू का है पानी है मैं इसमें मिक्स कर लेती हूँ तो दोस्तों यह हमारे घर में एक अच्छा सॉलेशन बन के तयार हो चुका है हम मारकेर से इतने महंगे महंगे सॉलेशन ले खरीत के और काफी है लगाता है तो देखे इस तरह से हमारे पैसे हूँ गचत divya मंध्यृस है इस आपास सब्सक्राइब लगसे होसे इसको च्टाल लें तो इसी तरह से आपको जितना भी बढ़ाना था भूपे में आप बढ़ा सकते हैं कि जाधे नेवु को फैक देते हैं निवु को जो फैक देते हैं तो दोस्तों इस तरह निवू को चिल्लक को हम पहें पंडी में रखें फ्रीज में रख देती हूं छिलक बिलकुल खराम नहीं होता निवू का इस तरह से मैं इसको इसको इस्तिमाल करती हूं तो दोस्तो यह मैंने पहले अपने आप में इस्तिम्हाल किया है तो जो निबूग का क्षिल्ल已经 यह जो मैं बनाया हुआ है यह मेरा एक調 से वीमवार बनके तैयार हो चुका है तो दोस्तों जग्किन मानिए पैसे घंचे करना क्या है तो तो कोई भी इस्तारे से बोटल आप ले सकते हैं तो तो देखें इसमें चीड करा हुआ है धक्कन में चली में आगे का रिजल्ट बताती हम जिए करना क्या है तो दोस्तों इसती दिखिए इस तरह से मैं एक बार डालतै, दिखि म darauf एक पर दाल वाक कम करें है सिर्फ मैं 1 लगा और शबता मह थोके हैं रही तो यह चूट प्रेक आप आप अपने घर में जरूर आजमा की देखिए गा इस है है कि मैंने नीबू डाला हुआ है तो इसी क्या है कि हमारे बर्तन बिल्कुल क्लीन और जो बर्तन में थोड़ा इसमेल वगारा रहता है बिल्कुल नहीं इसमें रहने वाला है तो दोस्तों यह छोटा सा ट्रीक है इसको आप जरूर आजमा की देखिएगा तो देखिए मेरा सब्सक्राइब धूमाच के दिखाते कर लिया है तो देक पारहें कहीं हमारे ऑन्याय नहीं है पर दमाच देखिकर रहें तो दोस्तों इसी तरह से आप देखका हैं रहाधा वहां बड़कुल परना अकि बात गर ज जरूर कर्दिजेगा और दोस्तों हमारे चैनल पे आप्लोग अगर पहली बार चैनल को सब्स्क्राइब कर लिजे काथ हों देख पार होंगे बरतन में कितना कील एटी है और कितना लाइट है तो दोस्तों इसी तरह से इस तरीक को आप लोग एक बार जरूब तो दोस्तों उसी का यह जो मैंने निवू छाना हुआ था जो सोलेशन बनाया हुआ था जो मैंने निवू को पीशा हुआ था शिलक को जो छिलक है देखिए इससे आप इस तरह से लोहे के बर्तन को क्लीन कर सकते हुआ जो पर कड़ाई काफी गंदा चला हुआ था और इसको मैं काफी रगड़ के भी साफ नहीं हुआ देखिए मैं इसके हैं इसको क्लीन करूंगी तो दोस्तों यह की मानिये इस तरह से आप अपने लोहे के बर्तन तवा हो गया कराई हो घृत का था कि इसको क्लीन कर सकते हैं और चमका सकते हैं दिखे इस तरह से शिर्फ आप नीबू की छिलक से इस तरह से आप माज़ेंगे ना ताप का यह जो लोहे का कड़ाई और लोहे का तावा है बिल्कुल की हो जाएगा और इसी तरह से आप लोहे का तावाई भी माज सकते हो जी हाँ दोस्तों यकिन मानिए लोहे की कड़ाई को अच्छी तरह से चमका सकते हैं तो जी हाँ खे़ों तो दोस्तों छोटा मोटा ट्रीक आप अपने घर में जरूराज मा की तीखियेगा आपके सामने रीजल्ट है मैंने अपनी कड़ाई को का तक तक कि इस तरह से माच किये और काफी अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है तो दोस्तों अगर आपके घर में इस तरह से लोहे की कडाई है इस तरी को आप लोग जरूफ हो लो कीजिएगा तो देखे आप देख पार होंगे हमारी कडाई बिल्कुल क्लीन हो चुकी है तो चलिए अब मैं अपनी कडाई को धूल लेती हूं और मैं धूलने बाद दिखाती हूं कि इसकी किलियर्टी कितना बढ़िया आ चुकी है दिखे दोस्तों जादे मिहनत भी नहीं लगा है अब मैंने जरा से देर में अपनी कडाई को बिल्कुल अंदर से ओकी कर लिया है तो दोस्त सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेगा और दोस्तों हमारे वीडियो को कहां से देख रहे हैं और दुनिया के कौन से कौने से देख रहे हैं मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएगा तो दोस्तों इस तरह से कडाई धुनने के बाद आप इसमें तेल थोड़ा सा सर सब्सक्राइब कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लेजेगा मिलते हैं तरह से नेक्स वीडियो जय हिंद जय भारत